दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 1977 की second highest grossing movie Dharamveer से जुड़े इंटरेस्टिंग कास्टिंग फैक्ट्स के बारे में। और उससे पहले हम आपको बताते चलें कि धर्मवीर 1977 में रिलीज़ हुई एक लार्ज स्केल एक्शन फिल्म थी, जिसकी लीडिंग कास्ट में हमें नज़र आए थे Dharmendra, Jeetendra, zeenat aman, Neetu Singh और प्राण। इसके अलावा इस फिल्म के डायरेक्टर थे मनमोहन देसाई और इस फिल्म के प्रोड्यूसर थे सुभाष देसाई। तो दोस्तों, ये बात है इस फिल्म की इनिशियल कास्टिंग की, जब वीर सिंह के किरदार के लिए शशि कपूर को साइन किया गया था और वो इस बार Dharmendra के साथ बिग स्क्रीन शेयर करने वाले थे। मगर इसी दौरान शशि कपूर बॉक्स ऑफिस पे काफ़ी बैड फेस से गुजर रहे थे और इसी के चलते डिस्ट्रीब्यूटर्स ने मनमोहन देसाई पे प्रेशर बनाया कि वो शशि कपूर को रिप्लेस करें। हालांकि मनमोहन देसाई ऐसा बिल्कुल नहीं चाहते थे, मगर इस फिल्म के प्रोड्यूसर कोई और नहीं बल्कि उनके खुद के भाई सुभाष देसाई थे, जिनकी पिछली दोनों फिल्में शेल्व हो गई थीं और वो फाइनेंशियल स्ट्रगल के फेस से गुजर रहे थे और वो उस टाइम एक और लॉस बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। और फिर मनमोहन देसाई ने इसके चलते यही कहा कि अगर ये फिल्म वो खुद प्रोड्यूस कर रहे होते तो वो कभी डिस्ट्रीब्यूटर्स के प्रेशर में नहीं आते, मगर ऐसा नहीं था और शशि कपूर को इस फिल्म से ड्रॉप कर दिया गया और उनकी जगह अमिताभ बच्चन से बात की गई। और फिर धर्मवीर की शूटिंग शुरू होने से पहले ही शशि कपूर की कुछ फिल्में रिलीज़ हुईं जो बॉक्स ऑफिस पे हिट साबित हुईं। और फिर मनमोहन देसाई ने डिस्ट्रीब्यूटर्स को कन्विंस किया और शशि कपूर को वापस इस फिल्म में लाने का फैसला किया, मगर इस बार शशि कपूर ने इस ऑफर को रिजेक्ट कर दिया और अमिताभ बच्चन के भी डेढ़ से शूज़ सामने आए। और फिर मनमोहन देसाई ने Jeetendra को कास्ट करने का फैसला किया और उनका ये मानना था कि Jeetendra ही वीर सिंह के रोल के लिए बेस्ट ऑल्टरनेटिव चॉइस हैं। और नो डाउट Jeetendra ने इस किरदार को बेहद सिंसेरिटी के साथ निभाया और उनकी परफॉर्मेंस को भी काफ़ी पसंद किया गया। तो दोस्तों, धर्मवीर मूवी की इस इनिशियल कास्टिंग के बारे में आप सबकी क्या राय है कि इन सब मामलात में मेकर्स से कहाँ गलती हुई, और आप सबको क्या लगता है कि शशि कपूर कंपैरेटिवली वीर सिंह के इस किरदार में ज़्यादा सूट करते या फिर नहीं? हमें नीचे कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलिएगा।